आप अगर आप अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिएगा बहला बिल्कुन बूलेगा विकूर इसी तरह की इंट्रेस्टिंग आइडिया में आपको हर वीडियो में लेकर आता रहता हूं अगर और इन फैक्ट आपने देखा भी होगा हमने PNV के बारे बात की थी, HDFC Live के बारे बात की थी, चंबल फर्टलाइजर, चित्ते भी स्टॉक्स के बारे बात की बहुत ही बहुत ही बहतरी इंचाट पैटन्स बने हुए हैं, इन फैक्ट पिरामल फार्मा आपने देखा यह किसरे का जबर्दस्त रिटरन दिया है, त कोई सारे ही आइडिया आपको इसी चैनल पर देखने को मिलते रहेंगे, अगर आप उसे जुड़े रहेंगे और जुड़ने के लिए सिर्फ वर सिर्फ आपको चैनल सब्स्राइब करना है, और बेल आइकन दबाना है, जब भी में कोई नए वीडियो आपको सबसे बिले महिंद्रा के बारे हैं, महिंद्रा में एक बहुत ही एक टाइट रेंज में कंसॉलिडेशन चल रहा है और यह कंसॉलिडेशन के रेंज क्या है, यह है अल्मूस्ट साड़े छब्विस हो से लेके तीनजार के बीच में और यह आपको काफी टाइम से दिख रहा होगा, कि य यही पर इसी लेवल तीनजार के आसपास ही घूम रहा है जैनुरी दुजार चौबिस से लेके और अब हम पहुँच चुके हैं अल्मूस्ट नवेंबर दुजार चौबिस में तो अल्मूस्ट एक साल हो गया है, इसी रेंज में घूमते गूमते इसको और चब्विस हो से लेके और साड़े चब्विस से लेके और तीन हजार यह एक ब्रॉड रेंज है और जो कि साड़े तीन सो पॉइंट्स की रेंज है और अब क्या हो रहा है इसमें अब मेरे रडार पर क्यों आया है क्योंकि एक जो लेवल है 26, 37, 26, 40 मान लिजे यह जो लेवल है यहाँ पर काफी बार भी यहाँ पर सपोर्ट ले चुका है एक तो आप देखेंगे यहाँ पर तो आया ही नहीं सपोर्ट लेने के लिए यहाँ पर एक बार सपोर्ट लिया दूसरी बार सपोर्ट लिया थर्ड टाइम भी यहाँ पर सपोर्ट लेन से पहले ही ऊपर चलना शुरू हो तो यह एक अच्छी चीज है और यह 26 के नजदीक जो आपको मिलता है तो बिलकुल लपक के लिए लेना है और स्टॉप लगा लेना है इसमें 26 का है चब्विसो तीस पैंतिस चालिस के आसपस का तो यह एक बहुत ही इंपोर्टेंट लेवल है अगर यहां पर आप लेते हैं किसी भी गिरावट में अगर मान लीजिए गिरावट में मिल जाता है तो तो आपको स्टॉप लॉस आपको एक तो बिल्कुल बने रहेगा नई पोजिशन दोनों तरफ ले सकते हैं नीचे आए 2600 के नजदीक मिल जाए तो फिर आप वहां पर ले लिजिए नई पोजिशन या फिर मान लीजिए 2974 चल रहा है तो 2974 चल रहा है 2792 के आसपस मिल जाए 2900 के आसपस मिल जाए या फिर 2900 के आसपस भी अच्छा सपोर्ट है वहां पर भी मिल जाता है और 70-60 रुपए नीचे और नीचे गिरे तो और थोड़ा एक्यूमिलेट कीजिए 2800 के आसपस हर 100 रुपए की गिरावट पर इसमें एक्यूमिलेट कीजिए और स्ट्रिक्ट स्टॉप्लस लगा लिजिए 2637 या फिर 2600 लगा लिजिएगा क्योंकि हो सकता है कोई कैंडल नीचे जाके ऊपर चलना शिरू हो जाए तो स्टॉपलस अगर बहुत ही अल्टीमेट स्टॉपलस की बात करेंगे तो 2530 का अल्टीमेट स्टॉपलस है 2530 के नीचे जाएगा तो बिलकुल निकल जाना है सोचना नह अगर ब्रीच करता है तो फिर इसमें परिशानिया बढ़ सकती है नई पॉजिशन एक और तरीका है लेने का और वो तरीका क्या है इसमें अगर 3000 के ऊपर चलना शुरू हो तो फिर आप इसमें नई पॉजिशन भी ले सकते हैं और ये मैं क्यों कह रहा हूं क्योंकि यहीं अगर वह भी निकल जाएगा तो फिर इसमें बहुत अच्छी चाल आ सकते हैं और वह इसको आपको तो आलमुस्ट 33 33 50 तक की भी चाल देखने को मिल सकते है मैंद्रा में देली का चार्ट थान देखिए का डेली के चार्ट पर अगर आप देखते हैं आरेस तो यहां पर भी 55 का आरेस आई है तो यहां पर मुमेंटम भी थोड़ा सा मिसिंग है बट आपको अच्छा चार्ट प मिल रहा है तो आपको मुमेंटम तो भी थोड़ा मिसिंग जरूर लग रहा है बट प्राइस पैटन बहुत बढ़िया लग रहे है तो यह हो जाता है डेली का चार्ट आज भी मार्केट गिरा है बट आज आप देखेंगे तो आज के मार्केट में भी आल्मुस्ट 3% का रि देख लेते हैं वीकली के चार्ट पर कैसा प्लेज वीकली के चार्ट पर भी आपको दिखेगा कि इसमें 20 वीक एक्पनेशन मुविंग अरज कहां पर आ रहा है वह और 2800 तो एक्दम इंपॉर्टन वाला सपोर्ट है बट 2530 जो लेवल में आपको बता है वह तो 200 एमा है औ 200 एमा का बिलकुल स्ट्रिक्ट स्टॉपलोस लगा के रखना है बट यहां पर 2800 का भी स्टॉपलोस लगा सकते हैं वीकली के चार्ट पर 2800 भी 20 वीक एक्पनेशन मुविंग आपके जा रहा है तो और यहां पर पोजिशन बिलकुल आप ती नजार के ऊपर बनाए या पर फोड़ा सा नजदीक बनाएं 2800 के या 2700 पर तो वहां पर बनाएंगे तो भी अच्छा एक्क्यूमिलेशन हो जाएगा आपके लिए और यहीं पर यह घूम रहा है बहुत टाइम से अब यह हो सकता है अगर इस बार ब्रेक आउट दिया तो बहुत अच्छा ब्रेक आउट हो सकता है यह और बिल्कुल यह ब्रेक आउट देने के बाद 3220 तक जा सकता है यह 3300 3350 तक भी जा सकता है यह तो यह हो जाता है वीकली के चार्ट में भी आ रहा है से दिखते हैं तो 58 का रहा है तो यह भी एक आपको क्लियरली शो कर रहा है कि अभी यहां पर थोड़ा सा मो इसे डिसकस करके लिजेगा अधरवाइस नहीं एक बार इसको मंतली के चार्ट पर भी देख लेते हैं मंतली के चार्ट पर कैसा प्लेजिए मंतली के चार्ट पर तो आपको बहुत ही एकदम ऐसा ख्ली दिख रहा होगा कि यह जो दो मन्त की कैंडल है यह मन्त है और यह 2635 के असपास और आप देखेंगे तो लास्ट मन्त की जो कैंडल है ग्यारा साड़े ग्यारा बारा परसंट की नेगेटिव कैंडल है रेडी कैंडल इस मन्त में इसने और नौ परसंट का रिटरन दे दिया है आपको ज़रूर चोटी कैंडल लिख रही होगे ऐस कंपेर अक्टूबर मन्त की क्योंकि जब उपर से गिरा है तो 11 परसंट बढ़ा है तो 100 रुपय का 10 परसंट मान लिजे 90 रुपय होता है बट 90 का 10 परसंट रुपय नहीं होता है तो इसलिए आपको छोड़ी चोटी कैंडल लिख रही है बट 9 परसंट का कैंडल बन चुक है बिल्कुल क्लियर कट लांगर टर्म चार्ट पैटर्न जबरदस लग रहे हैं मोमेंटम जबरदस तो इसको बिल्कुल आपने डार पर रखीगा और आगर आपको पॉजिशन मुझे बिल्कुल कॉमेंट लिखिए कहां पर आपने पॉजिशन लिखिए रहा आपका इंपॉर्टेंट है तो यह मेरा भी हो जाता है महिंद्रा इंड महिंद्रा पर और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजे बैल आइकन दवाना बिल्कूर नगो लिगा और वीडियो गर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजे दोस क्यों मुझे वाचिंज वाचिंज वीडियो